हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे plant tissue के बारे में। सबसे पहले तो ये जानते हैं कि tissue क्या होते हैं। Tissue उसे कहते हैं जो कि ग्रुप ऑफ सेल्स होता है, उसे हम tissue कहते हैं। ग्रुप ऑफ सेल्स को हम tissue कहते हैं। ऐसी सेल्स जो कि फंक्शन में और वर्क में एक जैसी होती है, जो कि स्ट्रक्चर में और फंक्शन में एक जैसी होती है, उन्हें हम tissue कहते हैं। Plant tissue टू टाइप्स के होते हैं, meristematic tissue and permanent tissue. Meristematic tissue को हम Hindi में विभाज्योतक कहते हैं और परमानेंट tissue को हम स्थायी ऊतक कहते हैं। मेरिस्टेमेटिक tissue के नाम से ही समझ में आता है विभाज्योतक ऊतक, विभाज्योतक ऊतक मतलब कि जो विभाजित होता रहता है और या जो कि डिवाइड होता रहता है। तो जो चीज़ डिवाइड होते रहती मतलब वो नंबर ऑफ सेल्स हमेशा बढ़ा रही है, तो इसका मतलब कि उससे कहीं ना कहीं ग्रोथ हो रही है। तो इसीलिए जो मेरिस्टेमेटिक tissue होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। Meristematic tissue are responsible for growth of plant, ये प्लांट की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब आगे देखते हैं मेरिस्टेमेटिक tissue भी थ्री टाइप्स के होते हैं, जिनके नाम हैं apical meristematic tissue, lateral meristematic tissue and intercalary meristematic tissue. तो हमने क्या देखा कि सबसे पहले जो प्लांट है, प्लांट के जो tissue है वो टू टाइप्स के हैं, meristematic tissue and permanent tissue, जिसमें हम पहले मेरिस्टेमेटिक tissue के बारे में देख रहे, जान रहे हैं। मेरिस्टेमेटिक tissue थ्री टाइप्स के होते हैं, apical meristematic tissue, lateral meristematic tissue and intercalary meristematic tissue. अब इसमें एक बात ध्यान रखने वाली ये है कि जो मेरिस्टेमेटिक tissue होते हैं वो वृद्धि के लिए या ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं प्लांट की। तो ये जहाँ जिस जगह पर ये वृद्धि करते हैं, जहाँ पर ये ग्रोथ कराते हैं, उस जगह के हिसाब से इनके जो तीन प्रकार के क्लासिफिकेशन है, एपिकल, लेटरल एंड इंटरकैलरी। तो एपिकल जो होता है वो टॉप पोर्शन, मतलब कि ये ऊंचाई वाले भाग पर ये वृद्धि करता है, यानी वहाँ की ग्रोथ कराता है। लेटरल मेरिस्टेमेटिक tissue जो होता है ये वहाँ पे साइड वाइज जो आजू बाजू का जो साइड होता है वहाँ पर ग्रोथ कराता है, और इंटरकैलरी जो होता है वो इनसाइड में ग्रोथ करवाता है। तो एपिकल टॉप पोर्शन में, लेटरल साइड वाइज और इंटरकैलरी इनसाइड में। जैसे ये प्लांट है, इसका जो ये टॉप पोर्शन है यहाँ पर एपिकल, ये साइड वाले भाग में यहाँ पर कौन काम करेगा, लेटरल वाला, और जो इंटरकैलरी अंदर वाला जो पोर्शन है यहाँ पर इंटरकैलरी मेरिस्टेमेटिक tissue वर्क करेगा। ठीक है, अब देखते हैं हम परमानेंट tissue के बारे में। तो अभी हमने देखा फर्स्ट टू टाइप के tissue हैं, meristematic tissue, permanent tissue. Meristematic के अगेन थ्री टाइप्स हैं, एपिकल, लेटरल एंड इंटरकैलरी। अब हम देखेंगे परमानेंट tissue के बारे में। परमानेंट tissue जो होते हैं प्लांट में, ये भी थ्री टाइप्स के होते हैं, simple permanent tissue, complex permanent tissue and specific permanent tissue. जिसमें सिंपल परमानेंट tissue जो होता है वो अगेन थ्री पार्ट में डिवाइड होता है, जिसका नाम है पैरेन्काइमा, कोलनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। ये जो तीनों टाइप हैं इसके, इन तीनों के अपने अपने फैक्ट्स हैं, इनमें कुछ बातें हैं जो ध्यान रखने वाली है। उसे देखकर या उसे समझकर हम ये किसी प्लांट में देखकर ये जान सकते हैं कि वो कोलनकाइमा है या पैरेन्काइमा tissue है या फिर स्क्लेरेन्काइमा tissue है। अब सबसे फर्स्ट आता है फैक्ट्स अबाउट पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमा क्या होता है? ये ऐसा tissue होता है प्लांट में जो कि एबंडेंटली मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। सबसे अधिक जो है पाया जाने वाला जो tissue या ऊतक है प्लांट में वो पैरेन्काइमा ही होता है। पैरेन्काइमा का मुख्य काम क्या होता है? स्टोरेज ऑफ फूड। यही plant tissue होता है जो कि प्लांट के लिए फूड का स्टोरेज करता है। हालांकि फूड बनाने का काम लीव्स करती हैं और स्टोर करने का काम ये करते हैं, बट इनमें थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है, वो आगे आप समझेंगे अभी। फर्स्टली पैरेन्काइमा जो होता है वो एबंडेंटली पाया जाता है। दूसरा, इसकी सेल्स जो होती है वो लिविंग सेल्स होती है। इनकी सेल वॉल इस जो होती है वो थिन होती है, मतलब पतली सेल वॉल होती है। कोशिका भित्ति जो होती है इसकी पतली होती है। ये फूड स्टोरेज का काम करते हैं और इनमें या इनकी सेल्स में इंटरसेलुलर स्पेस प्रेजेंट होता है। अब आगे पैरेन्काइमा अपने वर्क के अकॉर्डिंग आगे फिर ये थोड़ा सा जो अपने काम के लिए जो अपने आप में मॉडिफिकेशन करती है अपने फंक्शन को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए, तो इसमें क्या होता है कि ये इनके जो नाम होते हैं वो चेंज हो जाते हैं। जैसे पैरेन्काइमा अगेन टू टाइप होते हैं, क्लोरनकाइमा और एरेनकाइमा। ये हम इनको इनके काम के अकॉर्डिंग या इनके वर्क के अकॉर्डिंग इनको ये नाम देते हैं। ऐसी पैरेन्काइमा जो क्लोरोफिल कंटेन करती है, ऐसी पैरेन्काइमल सेल्स जो क्लोरोफिल कंटेन करती है और वो फोटोसिंथेसिस का काम करती है, उन सेल्स को या उन पैरेन्काइमल सेल्स को हम क्लोरेनकाइमा कहते हैं, क्लोरोफिल क्लोरेनकाइमा। ठीक, वैसे ही कुछ सेल्स जो होती हैं जिनके इंटरसेलुलर स्पेस में एयर कैविटी में एयर भरी जा भर जाती है, एयर फिल्ड रहती है, उसे हम एरेनकाइमा कहते हैं। और ये एरेनकाइमा tissue उन प्लांट्स में पाया जाता है जो कि एक्वेटिक होते हैं, मतलब कि जो पानी में पाए जाते हैं, ऐसे प्लांट्स जो कि पानी में जाए पाए जाते हैं। और इसी tissue के कारण इनमें इनको हेल्प मिलती है किसके लिए, प्लांट पानी के ऊपर तैरने के लिए, वाटर पे फ्लोट करने के लिए इसी एरेनकाइमल tissue की वजह से ये पानी पर तैर पाते हैं। तो ये जो पैरेन्काइमल सेल्स होती हैं इनको हम क्या कहते हैं, एरेनकाइमा कहते हैं। तो सिंपल tissue में three types, parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. Parenchyma again divided chlorenchyma and aerenchyma. अब नेक्स्ट देखते हैं facts about collenchyma. Simple tissue का ये सेकेंड टाइप है। परमानेंट सिंपल tissue का सेकेंड टाइप कोलनकाइमा। कोलनकाइमा ये <clears throat> ऐसे tissue होते हैं जो कि Plants को लचीला बनाते हैं या फ्लेक्सिबल बनाते हैं, और यही लचीलापन जो होता है वो उनकी मजबूती का कारण, मतलब उनको एक स्ट्रेंथ मिलती है इसी कारण से। इस कोलनकाइमा के कारण या कोलनकाइमल सेल्स के कारण इनमें फ्लेक्सिबिलिटी आती है, सॉफ्टनेस आती है और ये प्लांट को सीधा खड़ा होने में हेल्प करते हैं। Helps in stand in vertical position, ताकि प्लांट जो है वो सीधा खड़ा हो पाए, ऐसा नहीं कि राइट साइड में इधर उधर वो झुक गया हो, ऐसा नहीं होता। तो आपने देखा होगा कि प्लांट जो होते हैं वो सीधे खड़े होते हैं, तो ये किस कारण होते हैं, कोलनकाइमा की वजह से होते हैं, कोलनकाइमल सेल्स की वजह से होते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं हम फैक्ट्स अबाउट स्क्लेरेनकाइमा। स्क्लेरेनकाइमा आपने देखा होगा कि जो नारियल होता है, नारियल का रेशा होता है, वो कैसा होता है, वो एक डेड सेल्स होती है। बट ये किसका एग्जाम्पल है, स्क्लेरेनकाइमा के एग्जाम्पल है, क्योंकि इनकी सेल्स जो होती है वो डेड होती है। ये स्क्लेरेनकाइमल सेल्स प्लांट को हार्ड बनाती है और उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है। आपने देखा होगा नारियल का रेशा को इजीली नहीं टूट जाता, उसको थोड़ी ताकत लगानी पड़ती है। और इसमें ये जो आ, मोटापन जो आता है, क्योंकि इसकी सेल वॉल में लिग्निन जो होता है वो डिपॉजिट होता है और इसकी सेल वॉल थिक होती है। लिग्निन के डिपॉजिशन के कारण स्क्लेरेनकाइमा की जो सेल्स होती है वो थोड़ी सी थिक होती है। तो ये था स्क्लेरेनकाइमा का इफेक्ट और इनकी सेल्स जो होती है वो डेड होती है। तो आपने देखा सिंपल परमानेंट tissue में three types, parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, जिसमें हमने सबके फैक्ट्स देखे। पैरेन्काइमा के अगेन डिवाइडेशन थे, क्लोरनकाइमा, एरेनकाइमा। फिर कोलनकाइमा के बारे में देखा, then फिर स्क्लेरेनकाइमा के बारे में देखा। अब हम देखते हैं complex permanent tissue. Complex permanent tissue में हम दो चीज़ों के बारे में बात करते हैं, एक xylem की और phloem की। ये आपने सुना होगा कि Plants में xylem और phloem पाए जाते हैं। अब इनका काम क्या होता है, मेनली xylem का मेन काम होता है, वैसे इन दोनों को एक साथ मिला के हम इसको कंडक्टिंग tissue या संवहनी ऊतक कहते हैं। हम इन्हें क्या कहते हैं, संवहनी ऊतक कहते हैं। ट्रांसपोर्ट करता है मिनरल एंड वाटर को वर्टिकली, मतलब xylem पानी को और मिनरल्स को ऊपर की ओर लेके जाता है। अब वो कैसे होता क्या है कि प्लांट में जो रूट्स होती हैं वो क्या करती है, मिट्टी से पानी को एब्जॉर्ब करती है और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करती है। इन्हीं को जो xylem होता है वो प्लांट के अलग-अलग पार्ट पे डिस्ट्रीब्यूट करता है या ऊंचाई तक उसको लेकर जाता है। ठीक, अब इसी का सिमिलर काम होता है phloem का। phloem का काम क्या होता है ये तो पता होगा आपको कि जो लीव्स होती है, लीव्स में क्लोरोफिल पाया जाता है और क्लोरोफिल के कारण ही फोटोसिंथेसिस का काम होता है, जो कि एक भोजन, पौधों के लिए भोजन बनाने की एक ये प्रक्रिया है। तो इसमें क्या होता है कि जो प्लांट होते हैं, जब उनका फूड बनता है तो इस फूड को डिस्ट्रीब्यूट कौन करेगा? फूड तो लीव्स में बन गया, अब इसके आगे डिस्ट्रीब्यूशन जो होगा वो किसका काम होता है, वो phloem का काम होता है। तो phloem क्या करता है, transport food from leaves to different parts of plant, जो कि फूड को लीव से प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स में लेके जाता है। अब और हमें ध्यान रखने वाली यहाँ पे बात यह है कि xylem में कुछ चार प्रकार की सेल्स पाई जाती हैं, वैसे ही phloem में भी पांच प्रकार की सेल्स पाई जाती हैं। मतलब कि इनका ये काम जो है, इनके काम के अकॉर्डिंग इनमें कुछ सेल्स, इनकी सेल्स भी कुछ थोड़ी सी डिफरेंट होती है, इसी हिसाब से इनकी सेल्स होती है। तो आपको सिर्फ सेल्स के नाम याद रखने हैं। xylem में चार प्रकार की सेल्स होती है, ट्रैकीड, वेसल्स या ट्रैकी, ये दोनों एक ही नाम है, xylem पैरेन्काइमा और xylem फाइबर। तो xylem पैरेन्काइमा का काम होता है फुल स्टोरेज और उस xylem फाइबर का काम होता है इसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना। वैसे ही फाइव सेल्स टाइप की सेल्स होती है phloem में, sieve tube, sieve cells, companion cells, phloem parenchyma और phloem फाइबर। तो xylem और phloem में आपने क्या देखा कि दोनों का काम क्या है, ट्रांसपोर्ट का काम है। phloem का काम है फूड को ट्रांसपोर्ट करना और xylem का काम है वाटर और मिनरल को ट्रांसपोर्ट करना। अब इसके बाद देखते हैं हम स्पेसिफिक tissue. स्पेसिफिक tissue जो कि हमने जो क्लासिफिकेशन में देखा था कि plant tissue के दो, दो डिवाइडेशन है इसमें, मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट। परमानेंट में भी अगेन थ्री डिवाइडेशन है, सिंपल, कॉम्प्लेक्स एंड स्पेसिफिक। तो अब हम स्पेसिफिक के बारे में देखते हैं। स्पेसिफिक tissue जो होते हैं कुछ स्पेसिफिक Plants में ही पाए जाते हैं, सभी में नहीं होते, और इनका काम भी स्पेसिफिक होता है, इसलिए इन्हें स्पेसिफिक tissue कहते हैं। अब जैसे कि जो लेमन में जो ऑयल ग्लैंड्स होती है, तो ये क्या कुछ इनका आपने देखा होगा कि ऑयल जो लेमन की पत्तियां होती है, लीव्स होती है, उनको जब हम हाथ में लेते हैं तो कुछ ऐसा हमको ऑयली सा फील होता है या फिर उसकी स्मेल कुछ अलग आती है। वो इसलिए आती है क्योंकि वहाँ पर कुछ ग्लैंड्स होती है जो कि कुछ ऑयल का सिक्रीशन करती है।
वैसे ही कुछ जो रेजिन का, टेनिन का या फिर जो गोंद देखा होगा आपने, उस टाइप का कुछ प्लांट से सिक्रीशन होता है। तो ये सब काम किसका होता है? ये स्पेसिफिक tissue का होता है या कुछ ऐसी, ये ऐसे tissue होते हैं जो कि ग्लैंड के रूप में होते हैं या कुछ अपने आप को थोड़ा सा अपना स्ट्रक्चर चेंज कर लेते हैं और ये कुछ थोड़े मॉडिफाई हो जाते हैं अपने काम के लिए। तो इसमें से कुछ जैसे ऑयल, लेमन ऑयल ग्लैंड या फिर रेजिन, लेटेक्स, रबर का पौधा देखा होगा आपने, और या फिर आपने अकोना मदार का पौधा देखा होगा जिसमें से कुछ वाइट वाइट सब्सटेंस, जब आप उसकी लीफ को तोड़ते हैं तो वहाँ से कुछ वाइट वाइट सब्सटेंस सिक्रीट होता है। तो यही कुछ ऐसा है कि ये कुछ स्पेसिफिक सारे प्लांट्स में तो ये चीज़ देखने में नहीं आती, तो ये कुछ ही प्लांट्स में देखने में आती है। तो इनके जो tissue होते हैं वो कुछ स्पेसिफिक टाइप के होते हैं, तो इसीलिए ये थोड़ा इनका नाम भी ऐसा स्पेसिफिक ही है। सो अगेन हम एक बार रिवीजन करते हैं। Plant tissue, meristematic tissue, permanent tissue. Meristematic again divided in three types, apical, lateral, intercalary. Permanent tissue, simple permanent, complex permanent, specific permanent. Simple permanent again divided parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. Parenchyma, uh, again divided two type, chlorenchyma and aerenchyma. I hope आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.